Welcome to YT, your English tutor. I am Ankur and I am a part of Aman sir's team. देखिए जो session चल रहे हैं इसमें मिक्स क्वेश्चन का एक सेशन है ये। इसमें नंबर ऑफ वैरायटी क्वेश्चंस हैं, मतलब एक कॉन्सेप्ट पे कोई भी क्वेश्चन नहीं है और ना ही किसी एक सिंगल चैप्टर के क्वेश्चन है, सारे मिक्स चैप्टर के क्वेश्चन है, ठीक है ना। और Exam में किस अप्रोच से करने हैं मैं उस तरीके से सॉल्व कराऊंगा, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं, थोड़ा फ्लो बनाते हैं, ठीक है। क्या कह रहा है, which is the largest number that divides each 1036, 1813, अड़तीस पचासी। कह रहा है विदाउट लीविंग एनी रिमाइंडर। कह रहा है इसको यानी कि 1036 और 1813 और अड़तीस पचासी, इसको डिवाइड करने पे कोई भी रिमाइंडर नहीं आता है। और एक और बात कह रहा है, लार्जेस्ट नंबर बताना है। तो हम क्या करेंगे, इनका डिफरेंस निकालेंगे। और डिफरेंस कैसे निकालेंगे, सिक्स में क्या जोड़े कि थ्री बन जाए, सिक्स में क्या जोड़े कि थ्री बन जाए, सेवन जोड़े, वन यहाँ आ गया कैरी, और फोर में क्या जोड़े कि वन बन जाए, फिर सेवन जोड़े, ये वन बन गया, वन में क्या जोड़े कि एट बन जाए। ट्रेडिशनल तरीके से माइनस नहीं करता हूँ, लेकिन मैं दूसरे तरीके से माइनस करता हूँ, जिससे क्या है आपको प्रैक्टिस हो जाएगी, तो आप भी काफी तेजी से इस, इस तरीके से माइनस कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, राइट। अब इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं, थ्री में क्या जोड़ें कि फाइव बन जाए, टू जोड़ें, वन में क्या जोड़ें कि एट बन जाए, सेवन जोड़ें, और एट में क्या जोड़ें कि एट बन जाए, जीरो जोड़ें, और वन में थ्री, वन में क्या जोड़ें कि थ्री बन जाए, टू जोड़ें, राइट। अब इनका डिफरेंस देख लेते हैं, इनका डिफरेंस क्या आएगा, सिक्स में, ये सिक्स है ना, सिक्स में क्या जोड़ें कि ये फाइव बन जाए, सिक्स में क्या जोड़ें कि फाइव बन जाए, नाइन जोड़ते हैं, वन उधर कैरी गया, तो फोर में क्या जोड़ें कि एट बन जाए, फोर जोड़ें। अब जो फोर बचा है यह कैरी नहीं देगा, तो जीरो में क्या जोड़ें कि एट बन जाए, एट जोड़ें, और वन में क्या जोड़ें कि थ्री बन जाए, राइट। अब क्या करो, इसका कॉमन फैक्टर निकालने की कोशिश करो, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या आएगा, सेवन से, सेवन से I hope जा रहा होगा, सेवन से काटेंगे तो वन वन वन, और ये सेवन से जाएगा तो टू टाइम, ठीक है, टू टाइम सिक्सटी, सिक्सटी सेवन, और सिक्सटी सेवन कितने गया, नाइन से, वो फोर्टी टू बचा सिक्स से गया, ये गया आपका फोर से जीरो सेवन, राइट। अब और किससे कट रहा है, अब हमें आगे चेक करने की जरूरत नहीं है, क्यों, क्योंकि इसने लार्जेस्ट नंबर पूछा है। अगर ये कुछ और पूछता तो कुछ और जो नंबर आएगा वो उसके फैक्टर होते, हो सकता था उसके फैक्टर, लेकिन लार्जेस्ट नंबर में ये सेवन तो आ रहा होगा, हंड्रेड परसेंट आ रहा होगा, हंड्रेड। तो सेवन किस में आ रहा है, देखो सेवन से डिवाइड करके देखो, तो ये कितने से गया, अट्ठाईस, अट्ठाईस पाँच, पाँच बचा तिरपन, ये नहीं जाएगा। इसका करा सात से, कितना बचा ये, सात तीन इकतालीस, ये भी नहीं गया, और ये गया इक्कीस, चार उनचास, यानी कि ये जा रहा है और ये भी नहीं जा रहा। इसका मतलब ऑप्शन सी राइट है, क्योंकि ये ही इकलौता नंबर है जो कि सेवन से डिविजिबल है, राइट। करने के लिए तो और भी तरीके हो सकते हैं, लेकिन हम इस तरीके से करेंगे जिससे कि समय बच सके, राइट। आगे चलते हैं। कह रहा है if x plus Y सत्रह है, X Y Z one seventy one है और ये वन ट्रिपल वन दे रखा है, तो x cube y cube plus z cube plus x y z की वैल्यू बताओ। तो मैंने क्या बताया था, x cube plus y cube plus z cube minus minus three x y z x plus y plus z bracket में x plus y plus z का square minus three x y plus y z plus z x. मैंने ये आपको पहले बता चुका हूँ, राइट। लेकिन हमें यहाँ क्या चाहिए, प्लस का एक्स वाई जेड, लेकिन यहाँ माइनस का थ्री एक्स वाई जेड आ रहा है, राइट। अब मैं इसमें पेन चेंज कर देते हैं, तो हमें प्लस का एक्स वाई जेड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, four x y z plus कर देते हैं। सिमिलरली यहाँ भी plus x y z plus करना पड़ेगा, राइट। तो ये क्या बन जाएगा, ये तो ये सेम बन जाएगा, अभी हम क्यूब नहीं लगा रहे हैं, तो x plus y plus z की वैल्यू क्या है, सेवनटीन है, और इसकी वैल्यू क्या है, ये भी सेवनटीन है, और सेवनटीन का square two eighty nine minus three, इसकी वैल्यू क्या गिवन है, इसकी वैल्यू है one seven one, one seven one नहीं है, इसकी वैल्यू है triple one, right, bracket close. अब इसकी वैल्यू और लिख देते हैं four x y z, four x y z यानी कि four into one seventy one, right. तो ये क्या बचा, सत्रह two eighty nine triple three plus का फोर अट्ठाईस अट्ठाईस और ये छः, राइट। अब इसको सॉल्व करते हैं, तो इसको सॉल्व करेंगे, इसमें क्या जोड़ना है कि थ्री बन जाए, देखो इसमें क्या जोड़ा है कि थ्री बन जाए, फोर जोड़ दो, और ये कैरी गया नाइन, नाइन में फिर क्या जोड़े कि क्या बन जाए, फोर जोड़े, यानी कि फोर जोड़ेंगे यानी कि माइनस का फोर्टी फोर आ रहा है, राइट, प्लस सिक्स एट फोर। अब इसको मल्टीप्लाई, सत्रह चौके सिक्सटी एट, राइट। और फिर sixty eight, sixty eight plus six यानी कि सेवेंटी माइनस का प्लस सिक्स एट फोर, माइनस करते हैं, इसमें क्या जोड़ें कि एट बन जाए, फोर जोड़ते हैं, और इसमें क्या जोड़ें कि सेवेंटी फोर बन जाए, ये आपका सिक्स जोड़ें, वो भी माइनस का। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, राइट। आगे बढ़ते हैं, क्या है the value of cosec A plus cot A minus one minus cos A, इसको सॉल्व करना है। या तो आप वैल्यू पुट कर दो, वैल्यू पुट नहीं कर रहे तो आप सीधे सॉल्व कर दो, क्योंकि बहुत छोटा क्वेश्चन दे रखा है ये। तो हम इसको इससे अच्छा क्या है सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, इसको मल्टीप्लाई करते हैं, ये क्या आएगा कोसेक ए माइनस का कॉस ए और कोसेक ए, राइट। इसका मल्टीप्लाई करते हैं तो ये क्या आएगा प्लस का कॉट ए और माइनस का कॉट ए और कॉस ए, राइट। देखना कुछ सॉल्व हो रहा है इसमें से, ये क्या है, ये माइनस का टेन ए ही तो है, टेन कह रहा हूं, कॉट ए ही तो है, क्योंकि कॉस ए ये वन अपॉन साइन ए, तो cos A upon sine A ये बन गया, प्लस का cot A minus cot A और कॉस ए, इधर तो कोसेक ए बचा ही था, राइट। तो इससे तो ये कैंसिल कर दो, अब बचा क्या cosec A minus cot A और कॉस ए, यही तो बचा। अब इसमें से क्या करता हूँ, साइन ए बाहर ले लेता हूँ, क्योंकि ये कोसेक ए क्या होता है, वन अपॉन साइन ए क्या होता है, वन अपॉन साइन ए होता है। अभी क्या बचा, यहाँ तो वन बचा, जब हमने ये कॉमन ले लिया, ये वन माइनस का यहाँ कॉस इंटू कॉस यानी कि कॉस स्क्वायर ए। अब इसको क्या लिख सकते हैं, sine square A upon sine A, right. तो साइन ए से साइन ए कट, कट गया, तो क्या बचा, साइन ए। तो ऑप्शन किसमें है, ऑप्शन डी में इसका, राइट। आगे बढ़ते हैं, क्या है when operated, when operated separately, pipe A को ऑपरेट करता है पांच घंटे कम लगते हैं देन बी से। तो ये क्वेश्चन आई होप मैंने पहले कराया है मेरे ख्याल से, आई होप सो। कह रहा है ए को जो समय लगता है वो पांच घंटे कम लगते हैं, इसको पांच घंटे कम लगते हैं अगर बी को टी घंटे लगते हैं तो, और दोनों को छह घंटे लगते हैं। In how much time will will pipe B fill the cistern if operate और इफ ऑपरेटेड सेपरेटली, अलग अलग ऑपरेट कर रहे हैं, ठीक है।
चलिए देखते हैं, कह रहा है कि बी को कितना घंटे आ, कितना समय लगेगा, तो मान लेते हैं बी को नौ घंटे लगेंगे और नौ घंटे इसको कितने लगेंगे, चार घंटे, क्योंकि पांच घंटे कम लग रहे हैं ना इसको, राइट। तो इसको चार घंटे, और एफिशिएंसी क्या आई, नाइन और फोर, तो छत्तीस अपॉन तेरह। क्या ये कट सकता है, छह घंटे आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा, बिल्कुल काट दो ऑप्शन जल्दी से। अब तो दूसरा ऑप्शन उठाते हैं, अगर इसको दस घंटे लगते हैं तो इसको पांच घंटे लगेंगे, तो एफिशिएंसी क्या आएगी, दो और एक, यानी कि दस अपॉन तीन। क्या दस अपॉन तीन घंटे लग रहे हैं? नहीं, इसको लग रहे हैं छह घंटे, तो ये ऑप्शन भी हटा दो, राइट। अब पंद्रह लेते हैं, इसको पंद्रह घंटे लग रहे हैं तो इसको दस घंटे लगेंगे, तो तीन, एफिशिएंसी क्या आई, तीन और दो, और तीस अपॉन पांच, वर्क क्या आया, तीस अपॉन पांच कितना आ रहा है, छह, यानी कि छह घंटे लग रहे हैं दोनों को काम करने में, बिल्कुल छह घंटे लग रहे हैं, यानी कि ये सही है, ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल करेक्ट करेक्ट राइट। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है Rajesh invested ten thousand divided in two different investment. कह रहा है कि दस हजार रुपए हैं, इसको दो स्कीम में इन्वेस्ट किया है, एक तो ए स्कीम है और एक बी स्कीम है। एट सिंपल इंटरेस्ट एट परसेंट, कह रहा है कि इसको एट परसेंट और इसको दस परसेंट की ब्याज दर से उठाया गया है। कह रहा है if total interest earned in two year, दो साल में, तो दो साल में कितना कमाया होगा, दो से इंटू कर दें तो क्या कमाया होगा, सोलह परसेंट इसको मिला होगा और बीस परसेंट इसको सिंपल इंटरेस्ट बी स्कीम से मिला होगा, राइट। तो कुल मिला के क्या है, सोलह सौ अस्सी इंटरेस्ट बनती है। अब इसको क्वेश्चन नहीं बनाना, मैं इसकी अप्रोच बताता हूँ। मान लीजिए इसको भी बीस परसेंट, बीस परसेंट ब्याज मिली और इसको भी बीस परसेंट ब्याज मिली, तो यानी कि टोटल का बीस परसेंट, यानी कि इसका बीस परसेंट कितना होगा, दो हजार होगा, राइट। और दो हजार में से सोलह सौ कितना दे रखा है, सोलह सौ अस्सी, तो क्या बचा, तीन सौ बीस, तीन सौ बीस बचा, यानी कि तीन सौ बीस की एरर आ रही है। क्यों एरर आ रही है, क्योंकि चार परसेंट जो है इंटरेस्ट हमने ए को दे दिया, राइट। यानी कि चार परसेंट की वैल्यू क्या दे रखी है, तीन सौ बीस दे रखी है, तो एक परसेंट की वैल्यू अस्सी हो गई, तो सौ परसेंट की वैल्यू क्या होगी, आठ हजार। यानी कि ए ने जो इन्वेस्ट किया है वो आठ हजार रुपए इन्वेस्ट किए हैं और बी ने कितने करे, दो हजार रुपए करे, क्योंकि टोटल दस हजार था ना। कह रहा था amount invested in scheme A, तो ए ने ए की स्कीम में कितना इन्वेस्ट किया है आपका, आठ हजार रुपए। Option A is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं।
A person cover a distance of 300 kilometre, then या देम नहीं होगा, then return to the starting point, the time taken. कह रहा है कि एक व्यक्ति है तो 300 किलोमीटर दूरी चलता है, अब कह रहा है कि जाते समय पाँच घंटे ज्यादा लगते हैं, जाते के समय नहीं, the time taken by him for outward journey, outward journey बिल्कुल सही, जाते वक्त पाँच घंटे ज्यादा लगते हैं, then time taken for return journey, मतलब जाते समय, यहाँ लिख देता हूँ जाते समय और आते समय, जाते समय कितने, पाँच घंटे ज्यादा लगते हैं, अगर इसको, इसको टी लगता है तो इसको पाँच घंटे ज्यादा लगते हैं। कह रहा है इफ रिटर्न स्पीड, अगर ये लौट कर आता है तो इसकी स्पीड दस ज्यादा होती है, तो स्पीड कितनी होती है इसकी, दस ज्यादा होती है अगर यहाँ ऐसे, राइट। कह रहा है what is the speed of the outward journey. तो मैंने क्या बताया था कि Distance इक्वल्स टू क्या होता है, Distance equals to S one into S two, right, upon S one difference S two. जो स्पीड का डिफरेंस क्या है, दस किलोमीटर है, और, अ, स्पीड का डिस-, अ, डिफरेंस लिया तो टाइम का डिफरेंस भी लेना पड़ेगा, जो कि पाँच दे रखा है, ये कट गया दो से, तो कितना आया, छह सौ आया। क्या आया, S one into S, S one into S two, यानी कि दोनों की स्पीड का मल्टीप्लाई, अ, छह सौ आ रहा है, राइट। तो छह सौ को हमें किस तरीके से बांटना है। अब कह रहा है कि स्पीड, अ, कितनी, किसकी बतानी है, जाते समय की स्पीड बतानी है, लेकिन जाते समय की स्पीड क्या थी, कम थी। तो मान लीजिए अगर इसकी पंद्रह स्पीड होती तो आते समय स्पीड ज्यादा है तो कितनी होती, पच्चीस, लेकिन ये तो छह सौ नहीं बनेगा तो ये भी हटा दो। अगर ये बीस होती तो ये तीस होती, क्योंकि जाते समय आते समय स्पीड ज्यादा है, तो क्या ये छह सौ बनना है, बिल्कुल बनना है। तो ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है, राइट। आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, next question, if the price of item is increase seventy percent then allows a scheme discount five percent and twenty percent on this mark price. If the if price is paid in cash, यानी कि पे कैश और पेड करता है तो बीस परसेंट अलग से डिस्काउंट मिलता है। तो डिस्काउंट निकालते हैं तो पाँच परसेंट और बीस परसेंट और फिर बीस परसेंट, राइट। अब इसको सॉल्व करोगे तो ये कितना बनेगा, ट्वेंटी फोर, क्योंकि ये कितना हो गया पच्चीस, पच्चीस माइनस एक, तो ये चौबीस परसेंट डिस्काउंट आ गया। फिर इसको सॉल्व करोगे तो पॉइंटों में आएगा। इससे अच्छा क्या है, इसको सौ ऐड कर लेते हैं, किसको, मार्क प्राइस को सौ ऐड कर लेते हैं। चलिए सौ ऐड कर रहे हैं मार्क प्राइस को, तो पाँच परसेंट डिस्काउंट दे दिया, यानी कि बीस से उन्नीस हो गई वैल्यू, और बीस परसेंट फिर डिस्काउंट दे दिया, ठीक है, सक्सेसिव डिस्काउंट है ना, तो ये क्या बना, पाँच से चार हो गए। फिर बीस परसेंट डिस्काउंट दे दिया जब कैश से कैश पे करता है, तो चार से फिर पाँच से चार फिर बन गया, राइट। तो बीस इंटू पाँच यानी कि सौ कैंसिल हो गया, और ये क्या है, ये उन्नीस है, तो उन्नीस इंटू सोलह पॉइंट पाँच, उन्नीस छक्के उन्नीस छक्के एक सौ एक सौ चौदह, एक सौ चौदह यानी ग्यारह बचा और उन्नीस तीस अपॉन पाँच, तो ये क्या बचेगा छः जीरो आठ। तो ये क्या आया, ये आपका आया सेलिंग एसपी कितना आया साठ पॉइंट आठ, और कॉस्ट प्राइस क्या आया, कॉस्ट प्राइस आएगा सौ, मार्क प्राइस दे रखा है और एक सौ सत्तर की परसेंट की वैल्यू है ये, एक सौ सत्तर परसेंट की वैल्यू, तो सौ की बताओ, इसको सॉल्व कर लो। अब ये पॉइंट से गया ये और ये जीरो से जीरो कैंसिल, क्या बचा दस हजार इंटू सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, तेरह बचा, तेरह यानी कि तीन, तेरह यानी कि तीन, फिर भी एक बचा, और सत्रह छक्के, सत्रह छक्के एक सौ दो, एक सौ दो यानी कि एक सौ तीन, कितना ज्यादा आ रहा है तीन सौ, और सौ से डिवाइड कर दो तो कितना आएगा थ्री पॉइंट थ्री सिक्स, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है ये तो बहुत सिंपल आंसर है, आप खुद कर सकते हो, देख देख के ही पता लग रहा है। हाँ, नहीं इसमें लेट करना पड़ेगा शायद, हाँ वही है। The speed of boat whose, क्यों चला गया भाई आगे, कह रहा है स्पीड ऑफ बोट कितनी दे रखी है, बोट की स्पीड, बोट की स्पीड दे रखी है बीस, और कह रहा है कि पैंतीस तो जाने में लगता है डाउन स्ट्रीम, और कम बैक करता है पैंतीस ही अप स्ट्रीम से, तो आठ घंटे लगते हैं, राइट। और डाउन स्ट्रीम में क्या होता है, boat plus boat plus water की स्पीड ऐड होती है। मान लेते हैं, वो मान क्या लेते हैं, बोट की स्पीड दे रखी है बीस, क्योंकि कह रहा है कि what is the speed of stream, stream की स्पीड क्या दे क्या होगी, तो स्पीड मान लेते हैं स्ट्रीम की बीस मान लेते हैं, बीस तो हो नहीं सकती क्योंकि वाटर और बोट की स्पीड कभी भी सेम नहीं हो सकती, तो ऑप्शन ए तो बिल्कुल काट दो। टेन मान लेते हैं, तो टेन यानी कि थर्टी, यानी कि thirty five upon thirty plus thirty five up stream चल रहा है यानी कि ट्वेंटी माइनस टेन बचा, तो ये क्या बचेगा, ये पॉइंटों में कुछ आ रहा है पैंतीस अपॉन तीन प्लस, या फिर एक काम करो इसे तीन से मल्टीप्लाई कर दो तो ये एक सौ पाँच बन गया और ये तीस बन गया, तो टोटल एक सौ पैंतालीस अपॉन चार तीस। कैंसिल हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो ये ऑप्शन तो बिल्कुल हटा दो क्योंकि एट नहीं आ रहा है दोनों से, राइट। अब क्या करते हैं, पंद्रह लेट करते हैं, यानी कि ऑप्शन बी भी एलिमिनेट कर दो। पंद्रह लेट करते हैं कि स्ट्रीम की जो स्पीड है वो पंद्रह है, तो बीस प्लस पंद्रह कितना होता है पैंतीस, और पैंतीस अपॉन पैंतीस वन प्लस पैंतीस अपॉन बीस माइनस पांच यानी कि पांच से काटा तो सात, सात प्लस एक प्लस सात यानी कि आठ, जो कि गिवन है। तो बिल्कुल राइट आंसर क्या है, सी इसका राइट आंसर, राइट। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है if two circle centre the difference between the centre of both circles, कह रहा है दो सर्कल हैं, अभी इंटरसेक्ट की तो बात कर रही है ना, दो सर्कल हैं, इनके Distance क्या दे रखा है, सत्रह दे रखा है, और कॉमन टेंजेंट कितनी दे रखी है, the point of contact of a direct common tangent between the circles are P and Q. Common tangent जो पी क्यू है उसका Distance कितना दे रखा है, नहीं गिवन है। If the radii of both, इसकी रेडियाई दे रखी है पंद्रह और इसकी दे रखी है सात मान लेते हैं, राइट। तो क्या कह रहा है, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट की बात कर रहा है ये, यानी कि क्या आएगा, मैंने क्या बताया था, डी और एल, और डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट हो तो R one minus R two, R one difference R two, और ये हाइपोटेनियस होगी। एल कितनी है, Distance, सेंटर का Distance कितना दे रखा है सत्रह, और पंद्रह इंटू पंद्रह माइनस सात कितना होता है आठ, यानी कि आठ। ये हाइपोटेनियस होगी तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर ये कितना होगा टू एट्टी नाइन माइनस चौसठ, तो ये कितना आया, इसमें आ, क्या जोड़ो कि नाइन बन जाए, फाइव जोड़ो, और सिक्स में क्या जोड़ो कि एट बन जाए कि टू जोड़ो, और जीरो में क्या जोड़ो कि टू बन जाए, टू जोड़ो, और ये स्क्वायर रूट इधर हट के ये आ गया, तो कितना आया फिफ्टीन आया, प्लस में आएगा माइनस में नहीं आएगा क्योंकि Distance माइनस में नहीं होती है, राइट। इसका मतलब ऑप्शन क्या है, ऑप्शन ए राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है a tank can fill fill up a tank और साढ़े बारह सौ लीटर का टैंक है एक, ये टैंक है साढ़े बारह सौ लीटर का, right. Whereas tap can fill eight hour, कह रहा है एक जो टैंक टैब है, एक जो टोंटी है, मान लेते टी वन मान लेते हैं, वो आठ घंटे में भर सकती है। दूसरी सॉरी एक पहली वाली जो थी वो साढ़े बारह सौ लीटर जो भर सकती थी वो चार में भर सकती थी, चार घंटे में टाइम, और टैप टू जो भर सकता था वो आठ घंटे में। टैप थ्री एक्चुअल में खाली करने वाला था, तो यहाँ माइनस लगा दो, ये याद रहेगा, यानी कि ये कितनी देर में खाली करता है, an outlet tank tap can empty that tank in six hours, ये छह घंटे में। कह रहा है if all tap और if all three taps are open simultaneously, एक साथ सारे टैब खोल दिए जाते हैं, तो ये बताइए कि how much time will it take to fill the tank completely. कह रहा है कितना समय लेगा उस टंकी को भरने के लिए। अगर टैंक का आ, वो भी नहीं देता, लीटर भी नहीं देता, तब भी हम निकाल सकते थे। इसमें क्या है, वर्क कितना आया, वर्क मान लेते हैं ट्वेंटी फोर, तो इसकी एफिशिएंसी कितनी आई सिक्स, इसकी ट्वेंटी फोर अपॉन एट यानी कि थ्री, और ट्वेंटी फोर अपॉन सिक्स यानी कि फोर, राइट। लेकिन ये माइनस किए क्योंकि ये आउटलेट है, तो इसका कितना आया nine minus four it means five, तो चौबीस को पांच से भरेगा।
कितना आएगा, 4.8। तो ऑप्शन डी में जो है आंसर है, राइट। आगे बढ़ते हैं। कह रहे the number 150328 is divisible by 23 होगा। चलो ये नंबर इससे डिविजिबल है। If the digits are rearrange descending order, कह रहा है कि रीअरेंज करो इसी नंबर को डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो डिसेंडिंग ऑर्डर में करोगे तो पहले आएगा 8, फिर आएगा 5, फिर आएगा 3 2 1 0, right. And 5 times of, uh, 13 यानी कि 65, यानी कि 5 इंटू तेरह यानी कि 5 गुना 13 का is subtracting from the new number, तो न्यू नंबर ये है तो इसमें से माइनस कर दो। कह रहा है जो नंबर फॉर्म्ड हुआ है then, uh, thus formed the resultant number will be divisible. तो ये देखो इसमें इसको माइनस करो तो क्या आएगा, 5 आएगा। अब इसको माइनस करोगे 10 में से तो क्या आएगा, 4 आएगा। कह रहा है इनमें से किसका डिविजिबल होगा, तो वो तो मुझे पता नहीं, लेकिन 5 से तो होगा ही होगा, क्योंकि 0 में 5 का माइनस करोगे तो 5 तो आएगा ही आएगा, राइट। आ-, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है a person has 3 iron bar whose length 20, 30, 40 meters respectively. He want to cut pieces the same length from each of 3 bars. कह रहा है एक उस पे मान लेते हैं उस पे फीता है, तो फीता कम से कम कितने का होना चाहिए ताकि बिल्कुल इक्वली नाप सके, मतलब एक्स्ट्रा कट ना लगे। तो इसका एच सी एफ 20, 30 और 40 का एच सी एफ क्या होगा, 10 होगा, यानी कि 10 10 से हम मेजर कर सकते हैं। ये 2 बार मेजर हो जाएगा, ये 3 बार में मेजर हो जाएगा और इसके ये 4 बार में मेजर हो जाएगा। कह रहा है what is the least number of total pieces. कह रहा है ये तो दो, दो पीस इसके हो गए, 3 पीस इसके हो गए, 4 पीस इसके हो गए, टोटल 9 पीस हो गए। यही तो कह रहा है कि क्या टोटल पीस कितने हो गए, तो 9 पीस ही तो हो गए विदाउट एनी वेस्टेज, और वेस्टेज भी नहीं हुई, राइट। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है in an election Ajay Mohan are contesting for secretary post in a trade union of 9000 worker. कह रहा है नाइन, 9000 वर्कर थे इसमें, राइट। एट्टी परसेंट वोट, अ, परसेंट ने कास्ट किया वोट, यानी कि 8/10 ने कास्ट किया वोट। कह रहा है आउट ऑफ विच जो बचे हैं उसका 20% वर फाउंड इनवैलिड, यानी कि इसमें से 20% तो इनवैलिड हो गए, घोषित हो गए, यानी कि बचे तो 80% ही, तो 10 में से 80% जो है वैलिड ही तो है, यानी कि कुल मिला के जो वोट जो पड़े हैं, एक्चुअल वोट जो पड़े हैं, जो वैलिड वोट भी है और पड़े भी हैं, तो ये कितना आएगा, ये कट गया।
यानी कि नौ नब्बे इंटू चौसठ, राइट। अभी कितना आएगा, छत्तीस और कितना है चौवन, चौवन और तीन सत्तावन, जीरो, राइट। यानी कि ये जो टोटल वोट आए ये कौन से हैं, एक तो वैलिड भी है, ऊपर से क्या है इन्होंने ही कास्ट किया है, राइट। कह रहा है मोहन, अजय ने मोहन को इतने वोटों से हरा दिया, कितने वोटों से, पंद्रह, ग्यारह सौ बावन। तो यानी कि इतने वोट टोटल पड़े, तो ग्यारह सौ पंद्रह सत, सत, पांच हजार सात सौ साठ में से अगर मैं ग्यारह सौ बावन हटा दूं तो क्या बचेगा, आठ जीरो छह चार, यानी कि ये बचेगा। और ये डिवाइड हो जाएंगे इसमें, यानी कि इतने वोट तो एटलीस्ट इसको पड़े होंगे दो तीन जीरो चार, इसको भी तेईस सौ चार पड़े होंगे। अब क्या कह रहा है, how many vote did Ajay get, तो अजय को तो कितने वोट मिले हैं, इतने ही तो मिले हैं क्योंकि ये जीता है ना इतने से। तो क्या आएगा, चार प्लस दो यानी कि छह, छह किस किस में आ रहा है भाई, इसमें तो नहीं आ रहा, तो ये दो ऑप्शन तो हटा दो। और जीरो प्लस पांच यानी कि पांच, तो छप्पन किस में आ रहा है, ऑप्शन ए में आ रहा है, राइट। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है for a triangle A B C D E are two points A B and A C. भाई ये सिमिलरिटी का क्वेश्चन है, ये तो सीधी सी बात है। कह रहा है एक ट्राइंगल है, ये ट्राइंगल लेट कर लेते हैं ए बी सी। कह रहा है ए बी पे एक डी पॉइंट है और ए सी पे जो है ई पॉइंट है, राइट। ए डी कितना दे रखा है, वन दे रखा है, और ये पूरा कितना दे रखा है, छह दे रखा है, वन रेशो सिक्स। अब कह रहा है ये ए ई कितना दे रखा है, ए ई दे रखा है वन और ए सी कितना दे रखा है, ये भी सिक्स, राइट। कह रहा है कि डी ई, डी ई कितना होगा अगर बी सी बाईस है, ये तो कह रहा है B C equals to twenty, twenty two centimetre, then D E क्या होगा। तो भाई बड़ा वाला ट्रायंगल की रेशो जो है सिक्स है, इसका क्या है, छोटे वाले का एक है। ये सेम रेशो इसमें होगा, बड़े वाले की वैल्यू कितनी दे रखी है ट्वेंटी टू और छोटे वाले की पता नहीं है हमें, यानी कि छह रेशो की वैल्यू कितनी दे रखी है, बाईस दे रखी है। तो एक रेशो की वैल्यू हमें पता नहीं है बाईस, यानी कितना आएगा ग्यारह अपॉन तीन, और ग्यारह अपॉन तीन क्या होता है, कितना होता है तीन, और बचा कितना नाइन, नाइन यानी कि ट्वेंटी, ट्वेंटी यानी कि थ्री पॉइंट सिक्स, थ्री पॉइंट सिक्स यानी कि ऑप्शन सी में बिल्कुल आपको साफ नजर आ रहा होगा, राइट। सिमिलरिटी का क्वेश्चन था, बहुत सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है। इससे अच्छे क्वेश्चन काफी मिलते हैं, लेकिन ये सिंपल डाला हुआ है ना, राइट। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है in In triangle A B C, बना लेते हैं भाई ए बी सी। कह रहा है बी डी परपेंडिकुलर है, तो बी डी परपेंडिकुलर के लिए हम क्या करते हैं, बी यहां मान लेते हैं, बी फिर ए बी सी, राइट। ये परपेंडिकुलर है इसका डी पॉइंट पर, यानी कि ये 90 डिग्री होगा। आगे क्या कह रहा है, E is a point on B C, भाई ये पॉइंट है एक बी सी पर ई। कह रहा है such that B E A, B E A, low B E A बना दिया, ये जो है एक्स दे रखा है। कह रहा है ई ए सी, ई ए सी यानी कि ये जो है ये 62 दे रखा है, और ई बी डी ये वाला जो है 60 डिग्री दे रखा है। तो बताइए then the value of x की वैल्यू बतानी है, बिल्कुल बताते हैं। तो हमें x की वैल्यू दो तरीके से आ सकती है, पेन चेंज कर देते हैं। एक तो हम इस वाले ट्रायंगल को कंसीडर करें, या तो हम इस वाले ट्रायंगल को कंसीडर करें, छोटे वाले को। तो हम छोटे वाले को ज्यादा सही लग रहा है क्योंकि, क्योंकि इस ट्रायंगल की तीनों, अ, दो एंगल तो गिवन है। तो ये 90 है तो ये 90 माइनस कितना होगा 62, और 90 माइनस 62 ही यही होगा। कितना होगा 90 माइनस 62 यानी कि 28, और 28 प्लस 60 यानी कि 88, और 180 में से 180 में से 88 जाएगा तो कितना बचेगा 92, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है, राइट। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है let A and B two tower same base, भाई बनाते हैं, एक, एक ये टावर है, एक ये टावर है, इनका सेम बेस है, बेस मान लेते हैं। From the mid point line joining, कह रहा है जो लाइन ज्वाइन हो रही है ये ज्वाइन हो रही है, साफ साफ बना दें, ये लाइन ज्वाइन हो रही है, इनका मिड पॉइंट, मिड पॉइंट ये रहा, ये ए है और ये बी है। Their feet lining joining their feet from the mid point of lining their, लो भाई इसको ज्वाइन कर दिया, ठीक है ना। आप क्या कह रहा है, the angle of elevation is 30 and 60, तो ये तो वन रेशो वन होगा क्योंकि मिड पॉइंट है, और ये 30 नहीं ये 60 होगा क्योंकि इसका बड़ा एंगल होगा ताकि बड़ी साइड आएगी, और ये कितना होगा 30 होगा, राइट। आप क्या कह रहे हैं, आगे बढ़ते हैं, कह रहा है रेशो बी और ए का रेशो बताओ, बी और ए का रेशो बताओ।
तो देखना टेन सिक्सटी कितना होता है, टेन सिक्सटी कितना होता है, रूट थ्री होता है, रूट थ्री वन। तो बेस कितना दे रखा है, रूट थ्री वन, बेस यही तो दे रखा है वन, तो ये भी तो रूट थ्री होगा, बिल्कुल होगा। और यहाँ टेन थर्टी कितना होता है, टेन थर्टी होता है वन बाय रूट थ्री, यानी कि इसकी वैल्यू क्या दे रखी है, वन रेशो थ्री, इसकी वैल्यू दे रखी है वन, तो इसको वन बनाने के लिए इसको इधर ले आते हैं, ये कितना बन गया वन, तो इसकी वैल्यू क्या आई वन अपॉन रूट थ्री। तो बी और ए का रेशो कितना आया, one by root three upon ratio root three, यानी कि one ratio three, right, one ratio three. तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। कहाँ गया, ये रहा। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है an article, an article was sold at loss, यानी कि इतने लॉस पर बेचता है तेरह पॉइंट पांच परसेंट के लॉस पर। इफ इट वाज सोल्ड, कह रहा है इतने ज्यादा पे बेचता, ग्यारह सौ चार पे ज्यादा बेचता तो उसे साढ़े नौ परसेंट का प्रॉफिट होता, यानी कि नौ साढ़े नौ परसेंट का प्रॉफिट होता। तो यहां से मुझे यहां पहुंचने के लिए कितना कितना ऐड करना पड़ेगा, साढ़े तेरह और साढ़े नौ, यानी कि मुझे पांच दस यानी कि तेईस, तेईस रेशो की वैल्यू क्या दे रखी है, ग्यारह सौ चार दे रखी है। तो एक रेशो की वैल्यू क्या होगी, यहीं काट देते हैं, यहीं काट देते हैं, ये कितने से गया, चार से गया नाइन्टी टू, और नाइन्टी टू एक सौ दस में से नाइन्टी टू गया यानी कि अठारह, अठारह और चार एक सौ चौरासी, एक सौ चौरासी तेईस के टेबल में आठ बार आता है, यानी कि अड़तालीस इसकी वैल्यू आई एक परसेंट की। इट मीन्स सौ परसेंट की वैल्यू क्या होगी, अड़तालीस सौ। तो ऑप्शन सी में बिल्कुल सही रखा हुआ है आंसर, राइट। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है arrange the given ratio in descending order. तो डिसेंडिंग ऑर्डर में रखते हैं पंद्रह बाई सात और क्या दे रखा है पंद्रह ग्यारह और इक्कीस बाई सतहत्तर। देखो ये तो पॉइंटों में आएंगे, जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट कुछ भी हो सकता है, ये पॉइंटों में आएंगे तो ऑब्वियसली ये तो सबसे बड़ा होगा, तो ऑप्शन डी हटा दो और ऑप्शन ए हटा दो, राइट। अब ये देखो इसमें से कौन सा क्या बड़ा है, तो हम क्या करें सेवन से काट दें थ्री और सेवन से काट देते हैं ग्यारह, तो हमें ये पता लग गया ये बड़ा है, राइट। और यही ऑप्शन में सेम जैसा दिया है वैसा ही ऑप्शन बी में है, राइट। आई होप आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है द वैल्यू ऑफ सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन आ गया। अब इसको सॉल्व करते हैं तो क्या आएगा, इक्कीस अपॉन चार, ये कितना आया, चौदह ऊपर गया अपॉन तीन, ये कितने से गया सात, और ये गया सात और दो, यानी कि उनचास अपॉन दो आया। इस पूरे की वैल्यू आई उनचास अपॉन दो डिवाइडेड बाय ये इसकी वैल्यू क्या आएगी पैंतालीस, छियालीस अपॉन नौ माइनस बहत्तर, बहत्तर यानी कि सेवेंटी नाइन, बहत्तर क्या है वो छप्पन, छप्पन और छप्पन और सात तिरसठ अपॉन आठ। ये डिवाइड में है यानी कि बीस इंटू नौ यानी कि एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी प्लस नौ यानी कि वन एट्टी नाइन, बीस अपॉन वन एट्टी नाइन। इसको काट देते हैं, किससे काटें, तीन से साफ साफ कट रहा है ये, ये चार से कट रहा है, कितना आया चार से दो बार और चार से पांच बार, तो क्या आया ये छियालीस अपॉन नौ माइनस पांच अपॉन छः, राइट। अब क्या करते हैं, इसको अठारह बना लेते हैं। इसको अठारह बनाने के तीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो पंद्रह अपॉन अठारह, और इसको अठारह बनाने के लिए क्या आएगा ये पैंतालीस पैंतालीस नब्बे, नाइन्टी टू, नाइन्टी टू अपॉन अठारह। नाइन्टी टू में से पंद्रह गया दो, दो गया तो नब्बे बचा और तेरह और घटा दो तो अस्सी, अस्सी यानी कि तीन और घटा दो सतहत्तर अपॉन अठारह, यानी कि इस पूरी की वैल्यू क्या लिख सकते हैं सतहत्तर अपॉन अठारह, राइट। मल्टीप्लाई ग्यारह अपॉन इक्कीस, अभी अभी माइनस वो मल्टीप्लाई नहीं करना, माइनस का ये कितना आया, ये गया इससे कैंसिल हो गया तो क्या बचा फाइव आया, राइट। अब क्या करते हैं, पहले डिवाइड करना पड़ेगा तो forty nine upon two multiply अठारह अपॉन सतहत्तर मल्टीप्लाई ग्यारह अपॉन इक्कीस, ये इससे गया सेवन से गया और ये कैंसिल। अब कौन किससे जा रहा है, ये जा रहा है तीन से सात बार और ये जा रहा है सात बार, फिर ये जा रहा है तीन से और ये छह बार, तो ये कितना बचा, ये बचा फोर्टी टू अपॉन, और भी तो कैंसिल हो रहा है तीन से और कैंसिल हो रहा है, तो कितना बचा ये इक्कीस, इक्कीस माइनस पांच, इक्कीस माइनस पांच, यानी कि कुछ गड़बड़ी हुई है, दोबारा करते हैं इसको, मैं इसको रब कर देता हूं, दोबारा करते हैं।
हाँ तो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये क्वेश्चन, ये सिंप्लीफिकेशन, अब ये देखते हैं दोबारा क्वेश्चन, राइट। इसकी वैल्यू 49 बाई टू आई, इसकी वैल्यू कुछ गड़बड़ी लग रही थी मुझे, 45 और छियालीस अपॉन नौ माइनस आठ इंटू सात यानी कि छप्पन, छप्पन और सात, छप्पन और सात तिरसठ अपॉन आठ, डिवाइडेड बाय, डिवाइडेड को मल्टीप्लाई में करेंगे तो 189 तो क्योंकि 180, 189 नीचे आएगा और 9 ऊपर आएगा, 9 नहीं 20, 20 ऊपर आएगा। पहले इसको सॉल्व करना है हमें। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितने से गया, 3 टाइम गया ये, और ये गया 2 से और ये 5 से, राइट। तो कितना बचा, 46 अपॉन नाइन माइनस फाइव अपॉन सिक्स। इसको सॉल्व करोगे तो क्या बचेगा, 92 18 और 3 से करेंगे 15 और 18। अब इसमें क्या जोड़ें कि 2 बन जाए तो 7 जोड़ें, 1 2 में क्या जोड़ें कि 9 बन जाए 7, तो 77 अपॉन अठारह यानी कि क्या आया 49 अपॉन टू। अब इसको मल्टीप्लाई में लिखोगे तो हम्म ठीक है, इसको मल्टीप्लाई में लिखोगे तो क्या आएगा अठारह अपॉन सतहत्तर मल्टीप्लाई ग्यारह अपॉन इक्कीस माइनस का पाँच, राइट। इसको काट दिया 7 बार, और ये 7 और ये 7, ये 3 बचा, ये उनचास पूरा कट गया, और 2 और 3 6, हम्म, 6 से गया कितनी बार, 3 बार। सही आ रहा है बिल्कुल आंसर, माइनस टू बिल्कुल सही आ रहा था आंसर, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है 24 divided by three by eight of eight plus two into, चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो पहले इसको सॉल्व करते हैं, तो ये कितना आया four, four into four into two यानी कि एट, एट प्लस सिक्सटीन। अब sixteen three into eight multiply से गया तो 2 और फिर ये 6 बचा, तो यानी कि 24 अपॉन सिक्स बचा। अब इसको सॉल्व करते हैं तो ये क्या बचा, 4 बचा, तो इस पूरे की वैल्यू तो 4 आ गई यहाँ तक की, प्लस प्लस वाले तक की, ऊपर वाले की, राइट। अब इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करेंगे तो 2 यानी कि 10, 10 यानी कि 16 अपॉन 16 यानी कि 1, और इसको सॉल्व करेंगे दो अपॉन ग्यारह इंटू पचपन अपॉन चार माइनस का एक, अभी क्या बचा पाँच, और ये गया दो से, तो ढाई में से एक गया यानी कि डेढ़, तीन बटे दो बचा, डेढ़ बचा ये, तो ये डेढ़ बचा प्लस का तीन बटे दो। हम नीचे सॉल्व करते हैं, बत्तीस नहीं, इसको सॉल्व करा जाएगा पहले बार को, तो ये कितना आएगा आठ, और आठ को डिवाइड किया बत्तीस से, तो ये बत्तीस को डिवाइड किया आठ से, तो ये क्या बचेगा चार प्लस पचहत्तर। अब इसको सॉल्व करेंगे, इस पूरे को सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा पांच, पांच प्लस छह ग्यारह, ग्यारह प्लस चार पंद्रह, तो पचहत्तर अपॉन पंद्रह, ये कितने से गया पांच से, तो कितना आया नौ आया। It means आठ, आठ प्लस तीन यानी कि ग्यारह अपॉन दो अपॉन नौ, तो आंसर क्या आया ग्यारह अपॉन अठारह इसका आंसर आया, जो कि ऑप्शन सी में है। आ गया ऑप्शन सी में, राइट। I hope आपको समझ में आया होगा। आपको ये सेशन कितने कैसे लग रहे हैं ये कैसे पता लगेगा, ये ऐसे पता लगेगा आप इसको लाइक करो और शेयर करो, ताकि मुझे मोटिवेट मोटिवेट फील होऊंगा मैं, मुझे ये तो पता लगेगा कि आप लोग अच्छा लग रहा है ये, ये सेशन को करने में, राइट। Thank you guys.